Hello friends and my dear students, welcome to our channel. मैं rajendra mandloi आपका हमारे चैनल पर स्वागत करता हूं। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे half yearly exam 2021-22 class 11th subject English, कक्षा 11वीं अर्धवार्षिक परीक्षा के इस पेपर को हम एनालिसिस करेंगे। इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स, रिलेटिव, क्लासमेट्स के पास प्लीज़ शेयर कीजिएगा ताकि वह भी अपने आंसर्स को एनालिसिस कर सकें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को दबाएँ। ठीक है दोस्तों, तो चलिए शुरुआत करते हैं। 80 नंबर का आपका ये पेपर था। सेक्शन ए, सेक्शन ए में रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन होता है, मतलब पैराग्राफ को पढ़कर प्रश्नों के उत्तर देने होते हैं। Read the following pages and answer the questions on the basis of comprehension of the pages. Paragraph को पढ़कर प्रश्न के उत्तर देना है। इस पैराग्राफ को आप पढ़ोगे तो नीरज चोपड़ा, जिसने अभी गोल्ड मेडलिस्ट, जो गोल्ड मेडलिस्ट है और उन्होंने, उसने जो है गोल्ड मेडल हासिल किया अभी ओलंपिक में, उससे रिलेटेड ये पैराग्राफ दिया गया है। तो ध्यानपूर्वक इसको आप पढ़ोगे, पढ़ने के बाद प्रश्न को अच्छे से समझने के बाद आप आंसर दोगे तो आपका आंसर सही रहेगा। मतलब इंपॉर्टेंट चीज़ यह है कि प्रश्न समझ में आपको आना चाहिए और story. Neeraj Chopra was gold medal in won, माफ़ कीजिएगा, Neeraj Chopra won gold medal in, Neeraj Chopra ने गोल्ड मेडल जीता। काय में जीता? रेसलिंग, हाई जंप, जेवलिन या फिर जिम्नास्टिक। तो जेवलिन का अर्थ होता है भाला। क्या अर्थ होता है? भाला। भाला फेंक में उसने गोल्ड मेडल जीता था नीरज चोपड़ा ने। अभी अभी करंट अफेयर की बात है ये। क्वेश्चन नंबर 2 है, who won the first gold medal in Olympic for India. Bharat के लिए पहला ओलंपिक गोल्ड मेडल किसने जीता था? तो वो अभिनव बिंद्रा ने जीता था 2008 में। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। तो क्वेश्चन नंबर थर्ड है, Neeraj Chopra was called in his village. Neeraj Chopra को उसके गांव में क्या कहा जाता था? तो नीरज चोपड़ा को उसके गांव में सरपंच कहा जाता था। ठीक है, और अंग्रेजी में उसको कहते हैं हेडमैन। क्या कहते हैं? हेडमैन। तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही रहेगा। Neeraj won his gold medal in Olympics, मतलब कौन से ओलंपिक में उन्होंने गोल्ड मेडल जीता नीरज ने? तो टोक्यो में जीता था। पैराग्राफ को आप अच्छे से पढ़ोगे तो सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। देखो यहाँ ये टोक्यो है, है ना, top the charts in Tokyo. उसके बाद में उसको क्या कहा जाता था? Call Neeraj the village sarpanch headman. ठीक है, उसके बाद में चलते हैं तो क्वेश्चन नंबर पांचवा है, which of this is a true statement for the above pages. मतलब इस पैराग्राफ के आधार पर ये जो ऑप्शन दिए गए इनमें से कौन सा सही है, तो जो सही है उस पर टिक लगाना है। तो ऑप्शन नंबर चौथा, Neeraj has an under 20 world records of 86.8 metre, ये इसका पॉइंट सही है। क्वेश्चन नंबर 6 है, Neeraj has been given Arjun award. देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है Arjun awardee 2018 Arjun awardee, he is also. Okay, आगे बढ़ते हैं तो क्वेश्चन नंबर नवा है, माफ़ कीजिएगा, आठवां है, इसके पहले और भी है, sorry. Neeraj has also won gold medal in, Neeraj ने और भी गोल्ड मेडल जीता है तो किसमें? कॉमनवेल्थ गेम्स में जीता है, तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट सही रहेगा। आठवां है, which of the following is similar in meaning to consistent. Consistent का सिमिलर शब्द मतलब पर्यायवाची ढूंढना है तो वो है सेम। देखो कंसिस्टेंट का अर्थ होता है एक जैसा रहना, कैसा रहना? एक जैसा, समान, तो सेम का अर्थ भी समान होता है। The author's purpose in writing the above passages, लेखक का इस पैराग्राफ को लिखने का क्या पर्पस था, क्या उद्देश्य था? तो उसका उद्देश्य था to narrate journey of a village boy to Olympic. ठीक है, आगे बढ़ते हैं। दसवां है, which of the following is correct antonym of include. Antonym का अर्थ होता है, माफ कीजिएगा, एंटोनिम का अर्थ होता है विलोम। क्या अर्थ होता है? विलोम, है ना। तो इंक्लूड मतलब होता है शामिल करना और एक्सक्लूड का अर्थ होता है शामिल ना करना, निकाल देना। अब क्वेश्चन नंबर टू है, read the following pages and make notes on it, give a suitable title. मतलब पैराग्राफ को पढ़कर note making करना है और टाइटल। बहुत से स्टूडेंट पूछ रहे थे सर इसमें नो समरी लिखना है या नहीं लिखना है, तो मैं आपको बता देता हूँ कि जब क्वेश्चन सात नंबर का रहे, है ना, तो हमें उसमें note making summary वो टाइटल ढूंढना रहता है, लेकिन यहाँ पर चार नंबर का दिया हुआ है तो आप समरी नहीं लिखना है आपको, है ना, क्योंकि क्वेश्चन में भी नहीं दिया गया है। तो इस पैराग्राफ को आप पढ़ोगे तो इसका जो टाइटल रहेगा वो रहेगा कन्वर्सेशन। कन्वर्सेशन मतलब चर्चा, वार्तालाप। और note making कैसे करना है, इसके रूल्स एंड रेगुलेशन क्या है, ये यदि आपको नहीं पता है तो मैं आपको हमारे चैनल के माध्यम से प्लेलिस्ट ऑलरेडी मैं बना चुका हूँ, है ना, note making एवं समरी के rules and regulation with example. तो वो वीडियोस यदि आपने नहीं देखे हैं तो उन वीडियोस को ज़रूर देखिएगा। इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मैं उसके लिंक दे दूंगा, तो वहाँ से आपका ये डाउट क्लियर हो जाएगा। ठीक है, अब सेक्शन बी की बात करें तो इसमें पहला क्वेश्चन दिया गया था, ये फॉर सेल के दिया लिए दिया गया था, हाउस होल्ड गुड्स के लिए। ठीक है, एडवर्टाइजमेंट था ये। दूसरा ये दिया गया है अनक्लेम्ड आर्टिक ऑब्जेक्ट, मतलब ये बॉम्ब ब्लास्ट का आप इसमें लिख सकते थे, है ना, बॉम्ब ब्लास्ट का एक पोस्टर बना सकते थे। अगला जो क्वेश्चन दिया गया है, ये क्वेश्चन दिया गया है complaining against the nuisances caused loud speaker. Loud speaker ban के ऊपर ये लेटर था, ये भी आप लिख सकते थे। ये सारी चीज़ें राइटिंग स्किल के नाम से एक प्लेलिस्ट बनी हुई है हमारे चैनल के माध्यम से, हमने उसमें सारे वीडियोस कंप्लीट कराए हैं, जैसे letter, application, poster, report, composition, है ना, सारी चीज़ें वहाँ पर आपको मिलेंगी। जैसे ये कंपोजिशन दिया गया है, माफ़ कीजिएगा, हाँ, एक आर्टिकल दिया गया है बेनिफिट ऑफ मॉडर्न टेक्नोलॉजी, तो इसमें आप चाहते यदि तो वंडर ऑफ साइंस का निबंध लिख सकते थे।
ठीक है। दूसरा ये है इम्पोर्टेंस ऑफ ट्री, ये भी हमने ऑलरेडी करवाया हुआ है, तो वो प्लेलिस्ट राइटिंग स्किल के नाम से जो दी गई है उसको ज़रूर देखिएगा। उसके बाद में अब चलते हैं हम सेक्शन सी की ओर, जिसमें ग्रामर वाला पोर्शन है। जिसे पहला है he is रिक्त स्थान एम बी ए, तो एम बी ए जो है इसके उच्चारण की शुरुआत हिंदी वर्णमाला के स्वर से हो रही है, ए से, तो इसमें एन आएगा। अगला है may I come in sir, daily शब्द का इस सेंटेंस का यूज़ करते हैं हम, तो इसमें मे आएगा, मतलब जब हम परमिशन लेते हैं तो मे का यूज़ करते हैं। Have you रिक्त स्थान कंप्लेंट अगेंस्ट मी, सेंटेंस क्या है, इंट्रोगेटिव है, that means question है, तो इसमें ए नहीं आएगा। अगला है you can write a pencil, है ना, तो इसमें विथ आएगा, अभी ताज़ा ताज़ा ही मैंने क्लास में करवाया था। अगला है I waited for him the clock struck seven, इसमें अंटिल आएगा, अंटिल का अर्थ होता है तक या फिर जब तक। वैसे इसका सही प्रपोजिशन जो है वो टिल आता है इस सेंटेंस में, लेकिन टिल ऑप्शन में नहीं दिया गया, तो हम इसमें अंटिल का यूज़ करेंगे। अगला क्वेश्चन है दिस इज़ द मैन रिक्त स्थान name is written on the board was W H O S E, है ना। अगला क्वेश्चन है do as directed में he did it change negative. पहले ही मैं बहुत अच्छे से ये बता चुका हूँ कि जब किसी सेंटेंस में पहले ही do did या डज दिया जाए और उसको नेगेटिव करना हो तो आपको कुछ नहीं करना है, जहाँ पर do did या डज दिया गया है उसके आगे आपको not do लगाना है बस, ठीक है, आपका आंसर सही हो जाएगा। तो इसका आंसर हो जाएगा he did not do it. अगला है they are playing football, passive voice में चेंज करना है। तो जब कोई sentence active voice continuous tense हो, मतलब एक्टिव वॉइस सेंटेंस यदि कोई कंटिन्यूस टेंस हो तो जिस टेंस का सेंटेंस रहता है उसी टेंस की हेल्पिंग वर्ब लगाते हैं और हेल्पिंग वर्ब के बाद में हम B E I N G being का यूज़ करते हैं और फिर ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट के स्थान पर, सब्जेक्ट को ऑब्जेक्ट के स्थान पर, तो यहाँ हो जाएगा football is being played by them, they का देम हो जाएगा। अगला है Ravi runs fast now he will catch the bus, rewrite the sentence using unless. Unless का प्रयोग करके इफ़ को हटाना है, तो जहाँ इफ़ है वहाँ अनलेस लगा दीजिए। अब इफ़ गया है तो ये जो, इफ़, माफ़ कीजिएगा, if Ravi runs fast now, तो यहाँ ये हो जाएगा unless Ravi runs fast now he will not catch the bus, ठीक है। अगला क्वेश्चन है she hid the key, change into present perfect. अब प्रेजेंट परफेक्ट में चेंज करना है तो प्रेजेंट परफेक्ट क्या होता है, प्रेजेंट परफेक्ट मतलब हैज़ हैव प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म। तो she has hidden, H I double D E N, ये थर्ड फॉर्म है, है ना। She has hidden the keys, ये इसका आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है he is very poor, he can not pay his fees, so that का यूज़ करना है। तो जहाँ वेरी दिया गया है वेरी को हटाकर सो लगा देंगे और दोनों वाक्यों को दैट से जोड़ देंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन है earth moves round the sun, round sun, है ना। तो करेक्ट करना है सेंटेंस को, तो इस सेंटेंस को आप देखोगे तो यहाँ पर शुरुआत में अर्थ के पहले द आएगा, the earth moves round the sun, है ना, मतलब दोनों यूनिक चीज़ें हैं। अर्थ के पहले द और द और सन के पहले द आएगा तो सेंटेंस सही हो जाएगा। <clears throat> अब सेक्शन डी की ओर चलते हैं, लिटरेचर है। <clears throat> लिटरेचर मतलब जो हमारी बुक है ना, जैसे हॉर्नबिल है, स्नैपशॉट है, तो उनसे रिलेटेड आपसे क्वेश्चन कर रहे हैं। तो पहला एक्सट्रैक्ट दिया गया है, मतलब ये वो ना लैंडस्केप ऑफ द सोल, उससे पैराग्राफ लिया गया है, उसको हमने अच्छे से पढ़ा है, तो इसको आप पढ़िए, मतलब पढ़ा होगा आपने। और अब हम क्वेश्चन देखते हैं। तो what was the name of the emperor, मतलब राजा का नाम क्या था? तो राजा का नाम था Zhuangzong, option number D. Where did they go, कहाँ गए? तो भैया वो केव में चला गया था। वो कौन? जो पेंटर था वो, केव मतलब गुफा में। अगला है what is the synonym of splendid. Splendid का पर्यायवाची क्या है? स्प्लेंडिड का अर्थ होता है बहुत ही आकर्षक होना, इम्प्रेसिव होना, शानदार। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट सही रहेगा। वू दाऊजी वाजे, वू दाऊजी कौन थे? तो पेंटर थे। The above passage has been taken from the lesson, यह पैराग्राफ कौन से लेसन से लिया गया है? तो लैंडस्केप ऑफ द सोल से लिया गया है। अगला, अब ये लेबर्नम ट्री से लिया गया है पैराग्राफ एक्सट्रैक्ट। तो देखिए पहला क्वेश्चन है, what is described as slick in the poem. Slick, slick मतलब होता है चिकना। क्या अर्थ होता है? चिकना। तो यहाँ पर स्लिक किसको, कि, किसका वर्णन कर रहा है? तो स्लिक देखिए यहाँ, a sudden startlement at branch end then sleek as lizard. Lizard मतलब छिपकली। तो जो गोल्ड फ्लिंच है वो किसकी तरह चिकनी दिखाई दे रही है? तो लिजर्ड की तरह। तो ये स्लिक किसको वर्णित कर रहा है? गोल्ड फिंच को कर रहा है। <clears throat> अगला क्वेश्चन है, who comes to feed the young ones? Goldfinch. Who give shelter to the bird and young ones? Laburnum tree. इसी का अथवा है, <clears throat> इसको आप पढ़ेंगे तो पढ़ने के बाद में आपको समझ में आएगा। जैसे who was sitting on the horse, horse पर कौन बैठा हुआ था? तो कजिन ऑफ द स्पीकर, मतलब जो बोलने वाला है, जो लेखक है, उसका चचेरा भाई। From which lesson the above extract has been taken, ये पैराग्राफ किससे लिया गया है? तो ये the summer of the beautiful white house, इससे लिया गया है ना। ये हमारी स्नैपशॉट में लेसन है, स्नैपशॉट जो बुक है उसमें। Write the noun form of the word beautiful. Beautiful का नाउन क्या होगा? तो वो होगा ब्यूटी। ब्यूटी मतलब सुंदर। बाकी ये क्वेश्चन आंसर थे, तो आई होप कि आपने कर ही दिए होंगे। पेपर काफ़ी ईजी था। आपका पेपर कैसा गया कमेंट्स करके ज़रूर बताएँ। साथ ही आपके फ्रेंड्स, रिलेटिव, क्लासमेट्स के पास इस वीडियो को शेयर करें। इसी प्रकार के वीडियो यदि आपको चाहिए, पेपर्स के वीडियो, तो आप प्लीज़ कमेंट्स करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएँ और प्लेलिस्ट में जाकर अपनी समस्या के अनुसार आपको जो टॉपिक पढ़ना है वो पढ़ सकते हैं। Thank you very much for watching and please take care of yourself.